आज जिस अंदाज में राजीव कुहू के सामने आये थी और उसी अंदाज में आज कुहू राजीव के सामने एक बहुत ही बड़ा पक्ष रख दी थी और अब राजीव की हाथ अपने सर के ऊपर रख करके कहने लगी थी कि खाईए मेरे सर का कसम कि आप कुछों ऐसा नहीं करेंगे जिससे आपके राजनितिक भविश्य में थोड़ा सा भी आँ चाए लेकिन वही पर अब राजीव फिर से कुहू के ऊपर बहुत गुसा हो गए थे और कहने लगे थे कि आरे क्यों खाए हम ये कसम लेकिन अब हंसिनी के आने के बाद फिर से वो हंस्ता खेलता हुआ परिवार आगे आने वाला ट्रैक में फिर से मुसीबत से गुजरने जा रहा है क्योंकि आज जब कुहू और राजीव फिर से उसी मंडक में पहुँचते हैं जहां पर अभी पंडित जी उन दोनों के साथ फेरे दिलाने के लिए बैठे होंगे हाला कि कुहू और राजीव वहाँ पर चले जाते हैं और वो उस साथ फेरे लेने का रिती रिवाज भी पंडित जी के बताए अनुसार करने लगते हैं तब ही वहाँ पर हंसिनी आती है और उसी मंडक में राजीव के पूरे फैमली के सामने एक बहुत ही बड़ा शर्त रख देती है और कहती हैं जब तक चुनाव अभियान खतम नहीं हो जाता और चुनाव का रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक कुहू और राजीव शादी नहीं कर सकते हैं हालां कि अब कुहू और राजीव का शादी यहां पर पूरी तरह से कुछ दिनों के लिए हंसिनी के द्वारा रोक दिया गया है लेकिन आगे के अपडेट के लिए आप हमारा साथ निभाते रहिए